सादर जय श्री कृष्ण मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल AstroGuru Ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी व नित्य का राशिफल हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं महान पुण्य को देने वाली, सभी पापों का नाश करने वाली परम पुण्यदायिनी उत्पन्ना एकादशी की व्रत कथा। तो इस व्रत कथा को श्रद्धा पूर्वक जो भी व्यक्ति सुनता है उसे अश्वमेघ यज्ञों के फलों की प्राप्ति होती है, सभी पापों का शमन होता है, भगवान श्री हरि के चरणों में उसे स्थान मिल जाता है। तो मित्रों, पूरे वीडियो को आप ध्यानपूर्वक देखेंगे तभी इसका संपूर्ण फल आपको मिलेगा। तो उत्पन्ना एकादशी का हमारे हिंदू धर्म में एक खास महत्व है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इसी दिन माता एकादशी का जन्म हुआ था, इसीलिए इसे उत्पन्ना एकादशी के नाम से जाना जाता है। देवी एकादशी को सृष्टि के पालनहार श्री हरि विष्णु की ही एक शक्ति माना जाता है। कहते हैं कि इस दिन माता एकादशी ने उत्पन्न होकर के अति बलशाली और अत्याचारी राक्षस मूर का वध कर दिया था। और मान्यताओं के अनुसार इस दिन स्वयं भगवान विष्णु जी ने माता एकादशी को आशीर्वाद देते हुए इस व्रत को परम पूजनीय बताया था। तो ऐसा माना जाता है कि इस एकाव्रती एकादशी के व्रत के प्रभाव से व्यक्ति के सभी पापों का नाश होता है और पुण्यों का उदय होकर के उसे भगवान श्री हरि के चरणों में स्थान मिल जाता है। तो उत्पन्ना एकादशी इस वर्ष 2019 में 22 नवंबर 2019 को शैव संप्रदाय के लिए रहेगी और 23 नवंबर 2019 को वैष्णव संप्रदाय के लिए रहेगी, क्योंकि इसी दिन सूर्योदय कालीन होने के कारण इस एकादशी का महत्व 23 नवंबर के दिन अधिक रहेगा। इसी दिन इस व्रत को करना श्रेष्ठ रहेगा। इस व्रत के पारण का समय रहेगा 24 नवंबर 2019 को प्रातःकाल सूर्योदय से लेकर के प्रातः नौ बज के तीस मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में आज आप इस व्रत का पारण कर सकते हैं। तो उत्पन्ना एकादशी का महत्व इस प्रकार से हमारे धर्म ग्रंथों में है। हिंदू धर्म को मानने वालों में उत्पन्ना एकादशी का खास महत्व है। मान्यता है कि इस व्रत को करने से मनुष्य के सभी पाप ताप नष्ट हो जाते हैं। जो लोग एकादशी का व्रत करने की इच्छा करते हैं उन्हें उत्पन्ना एकादशी से ही व्रत की शुरुआत करना चाहिए, क्योंकि साल में 24 एकादशियां आती है, प्रत्येक महीने में 2 एकादशियां होती है। तो ऐसा कहा जाता है कि उत्पन्ना एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी ने मूरसुरा नाम के असुर का वध कर दिया था। श्री हरि विष्णु जी की विजय की खुशी में इसी दिन इस एकादशी के पर्व को माना जाता है। इस एकादशी में भगवान विष्णु जी एवं माता एकादशी का श्रद्धापूर्वक विधि विधान से पूजन अर्चन किया जाता है।
तो उत्पन्ना एकादशी की पूजा विधि इस प्रकार से है कि इस दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पहले उठ करके स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण जी की मूर्ति अथवा तस्वीर के सामने शुद्ध घी का दीपक जलाना चाहिए। इस व्रत का संकल्प लेना चाहिए और भगवान श्री कृष्ण जी का स्मरण करते हुए अपने पूरे घर में गंगा जल का छिड़काव आपको करना चाहिए और भगवान विघ्नहर्ता गणेश जी की भी पूजन करना चाहिए। भगवान श्री कृष्ण जी की तस्वीर के सामने सबसे पहले तुलसी की मंजरी आपको अर्पण करना चाहिए। इसके बाद भगवान श्री हरि की धूप दीप नैवेद्य अर्पण करके पूजा करना चाहिए। रोली अक्षत आदि चढ़ाना चाहिए और कर्पूर से आरती उतारना चाहिए और श्रद्धापूर्वक इसकी व्रत कथा को सुनना चाहिए, जिससे इस व्रत का संपूर्ण फल आपको प्राप्त होगा। इस दिन आपको विशेष करके अन्न ग्रहण नहीं करना चाहिए। इस दिन गरीब व जरूरतमंदों को यथाशक्ति दान दक्षिणा आदि आपको देना चाहिए और इस दिन इस व्रत कथा को श्रद्धापूर्वक आपको सुनना चाहिए, जिस, जिससे इस व्रत का संपूर्ण फल आपको प्राप्त हो सके। तो व्रत कथा इस प्रकार से है कि पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सतयुग में मूर नाम का एक राक्षस उत्पन्न हुआ था। वह बड़ा ही बलवान और भयानक था। उस प्रचंड राक्षस ने इंद्र, इंद्र, आदित्य, वसु, वायु, अग्नि आदि सभी देवताओं को पराजित करके भगा दिया था। तब इंद्र के साथ सभी देवताओं ने भयभीत होकर के भगवान शिव से सारा वर्णन बताया और कहते हैं कि हे कैलाशपति, मूर राक्षस से भयभीत होकर के सारे देवता मृत्युलोक में फिर रह रहे हैं। तब भगवान शिव ने कहा कि हे देवताओं, तीनों लोकों के स्वामी भक्तों के दुखों का नाश करने वाले भगवान विष्णु जी की शरण में तुम जाओ, वे ही तुम्हारे कष्टों को दुखों को दूर कर सकते हैं। तो शिव जी की ऐसी बातें सुनकर के सभी देवता क्षीर सागर में पहुंचे। वहां भगवान विष्णु जी को शयन करते देख करके हाथ जोड़ करके उनकी स्तुति करने लगे। देवताओं के द्वारा स्तुति करने से योग्य प्रभु से कहते हैं कि बारंबार आपको नमस्कार है, देवताओं की रक्षा करने वाले मधुसूदन आपको प्रणाम करते हैं, आप हमारी रक्षा कीजिए। दैत्यों से भयभीत होकर के हम सब आपकी शरण में आए हैं। तो इंद्र के ऐसे वचन सुनकर के भगवान विष्णु जी कहते हैं कि हे इंद्र, ऐसा मायावी राक्षस कौन है जिसने सभी देवताओं को जीत लिया है? उसका नाम क्या है, उसमें कितना बल है और किसके आश्रय में है तथा उसका स्थान कहाँ है, वह सब वर्णन मुझे करो। भगवान के ऐसे वचन सुनकर के इंद्र कहते हैं कि हे भगवान, प्राचीन समय में नाड़ी जंग नामक एक राक्षस था। उसके महाक्रा-, महापराक्रमी और लोक विख्यात मूर नाम का एक उसके यहाँ पुत्र का जन्म हुआ। उसकी चंद्रावती नाम की नगरी है। उसी ने सभी देवताओं को स्वर्ग से निकाल करके वहां अपना अधिकार जमा ली है। उसने इंद्र, अग्नि, वरुण, वायु, ईश, चंद्रमा, नैरत आदि सभी के स्थान पर अधिकार जमा लिया है। तो सूर्य बनकर स्वयं ही वह प्रकाश करता है, स्वयं ही मेघ बरसाता है और सबसे अजेय है। तो हे असुर निकंदन, उस दुष्ट को मार करके देवताओं को आप अजय बनाने की कृपा कीजिए। तो यह वचन सुनकर के भगवान ने कहा कि हे देवताओं, मैं शीघ्र ही उसका संहार कर दूंगा, तुम चंद्रावती नगरी को जाओ। इस प्रकार कह करके भगवान सहित सभी देवताओं ने चंद्रा नगरी की ओर प्रस्थान कर लिया। उस समय उस राक्षस मूर ने सेना के साथ युद्ध में वह गरज रहा था। उसकी भयानक गर्जना सुनकर के सभी देवता भय के मारे चारों ओर दिशाओं में भागने लगे थे। जब स्वयं भगवान रणभूमि में आए तो राक्षस उन पर भी अस्त्र शस्त्र आयुध लेकर के दौड़ने लगे। भगवान ने उन्हें सर्प के समान अपने बाणों से बींध डाला था। बहुत सारे राक्षस उसमें मारे गए, केवल वह मूर नाम का राक्षस बच गया था। वह अविचल भाव से भगवान के साथ युद्ध करता रहा। भगवान जो भी तीक्ष्ण बाण उस पर चलाते थे वह उसके लिए पुष्प के समान हो जाते थे। उसका शरीर छिन्न भिन्न हो गया, किंतु वह लगातार युद्ध करता रहा। दोनों के बीच फिर मल युद्ध हुआ। दस हजार वर्षों तक उनका युद्ध चलता रहा, किंतु वह मूर नाम का राक्षस नहीं मरा। थक करके भगवान बद्रिकाश्रम चले जाते हैं। बद्रिकाश्रम जाते हैं, वहां हेमवती नामक सुंदर गुफा थी, उसमें विश्राम करने के लिए भगवान उसके अंदर प्रवेश कर जाते हैं। यह गुफा बारह योजन लंबी थी, उसका एक ही द्वार था। भगवान विष्णु योग निद्रा की गोद में सो जाते हैं। मोर भी उनके पीछे पीछे चला जाता है। भगवान को सोया देख करके वह मारने को तैयार हो जाता है। तभी भगवान के शरीर से उज्जवल कांतिमय रूप वाली एक सुंदर देवी प्रकट होती है। देवी ने राक्षस मूर को ललकारा, उसके साथ युद्ध किया, उसे तत्काल ही मौत के घाट उतार दिया। श्री हरि जब योग निद्रा की गोद से जागते हैं तो सब बातों को जानकर उस देवी से कहते हैं कि आपका जन्म एकादशी के दिन हुआ है, अतः आप उत्पन्ना एकादशी के नाम से पूजित हो जाओगी और भक्त की तुम्हारा व्रत करने से सारी मनोकामना पूर्ण होगी पूर्ण होगी और श्रद्धा पूर्वक जो भी व्यक्ति तुम्हारी पूजा अर्चना करेंगे, तुम्हारे निमित्त एकादशी का व्रत धारण करेंगे, उनके सभी पाप नष्ट होकर के उन्हें अश्वमेघ यज्ञ के फलों की भी प्राप्ति होगी। तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह ज्ञानवर्धक जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे अधिक से अधिक लोग इस पुण्यदायिनी व्रत कथा का लाभ प्राप्त कर सकें, जिसका पुण्य आपको भी प्राप्त होगा। तो मित्रों, आप हमारे वीडियो को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण। फिर मिलेंगे।